Hello friends, welcome to my channel FREE KE PLANTS। दोस्तों मैं कुशाग्र आज आपको दिखाऊंगा कि tulsi को seed se kaise grow किया जाता है। तो दोस्तों म-, मैं video स्टार्ट करता हूं। अगर मेरा video अच्छा लगे तो मेरे video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। उससे पहले दोस्तों मुझे कमेंट आया था कि tulsi को seed se grow करके दिखाइए, तो आज का video उसी कमेंट के हिसाब से बना रहा हूं। और दोस्तों अगर आपको भी अपने किसी plant पे video चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों tulsi को ग्रो करेंगे। tulsi हिंदू धर्म में बहुत पूजनीय मानी जाती है और दोस्तों इसकी कई सारी medicine बनती हैं। ये एक मेडिसिनल plant भी है। तो दोस्तों इसे ये घर में होना ज़रूरी होता है। तो आज हम इसको एक seed se grow करना दिखाएंगे। बहुत ही आसान तरीका है इसे seed se grow करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमको चाहिए होंगे, tulsi ग्रो कर रहे हैं तो सबसे पहले हम लोगों को tulsi के seed चाहिए होंगे। ये देखिए दोस्तों tulsi के seed हैं, थोड़े से seed ले लीजिए, इनको रख देते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके पॉटिंग मिक्स की। दोस्तों आज की सॉइल बहुत इजी रहने वाली, बहुत ही सिंपल, जो आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों इसमें हमने ली है 80% गार्डन सॉइल और 20% गाय का गोबर की खाद। गाय के गोबर की खाद दोस्तों आपको बहुत आसानी से मिल जाए। अगर ये आपको ना मिले तो आप केवल ट्वें-, पूरे गार्डन सॉइल में भी इसको ग्रो कर सकते हैं। मेरे पास है तो दोस्तों इसको कर लेते हैं मिक्स। अच्छे से मिक्स कर लीजिए दोस्तों। मिक्स हो गई है, इनको पॉट में भर लेते हैं। दोस्तों पूरा भरिए और उसके बाद आप इसको 2-3 बार टैप कर लीजिए इस पर, ताकि इसके अंदर जो हवा भरी हो वो निकल जाए सारी हवा। और दोस्तों पहली बार में इसको पूरा मत भरिए, seed को अलग कर लेते हैं। इसे भी पूरा भर लीजिए, फिर इसको भी टैप कर लेंगे। दोस्तों देखिए दोनों थोड़े थोड़े से खाली हो गए, दोनों के अंदर से हवा निकल गई। अब दोस्तों आपको seed ले लें। दोस्तों हम लोग जब tulsi को ग्रो करते हैं तो हम लोग एक गलती करते हैं कि इसके seed को ऐसे ही डाल देते हैं, जबकि दोस्तों इसके seed इसके अंदर होते हैं। बहुत seed इसके बहुत ही छोटे छोटे नन्हे नन्हे से होते हैं, ग्रो उनको करना है। तो दोस्तों उनको कैसे निकालेंगे, इन सीडों को अपने हाथ पे रखिए। पहले एक आपको हम दिखा देते हैं और इसको हल्के हल्के ऐसे ऐसे करके क्रश कर लीजिए। ये देखिए दोस्तों बहुत ही काले काले से ये आ रहे हैं, छोटे छोटे से, यही हैं इसके seed. ऐसे इनको सबको निकाल लेना है। और दोस्तों इस स्टिक को फेंक दीजिए और ये रह जाते हैं तो इन्हें भी डाल दीजिएगा, थोड़े seed इसके अंदर भी रह जाते हैं। ऐसे ही हम कर लेते हैं सारे को।
सारे सीड हो गए हैं रेडी। तो दोस्तों इनको थोड़ा थोड़ा दोनों में स्प्रिंग कर देंगे, स्प्रिंग कर देंगे। इनको स्प्रिंग करने के बाद इनके ऊपर हल्का सा हम लोग ये मिट्टी को थोड़ा सा और डाल देंगे। मिट्टी हम लोगों ने डाल दी है। दोस्तों देखिए अब इनके ऊपर हल्की हल्की सॉइल जो हम लोगों ने ऊपर से डाली उसको फैला दीजिए। दोस्तों इसमें वाटरिंग कर देंगे हम लोग। दोस्तों पहले वाटरिंग अच्छे से कीजिए। दोस्तों सॉइल हमारी थोड़ी सी गीली थी इसलिए पानी अभी इसमें थोड़ा टाइम ले रहा है सूखने में, नहीं तो अभी तक तो सूख लेता। ये देखिए दोस्तों आप देख रहे होंगे सीड ऊपर तैर के आ गए हैं। और दोस्तों कभी भी अगर आप छोटे छोटे सीड ग्रो करें तो आप कभी उसे स्प्रे से पानी मत डालिए, क्योंकि वो सीड जो है आपके स्प्रे के साथ पॉट से निकल जाते हैं। इसीलिए आप हमेशा इसमें पानी ऐसे ही नॉर्मल डालिए, स्प्रे से मत डालिए। तो देखिए दोस्तों हल्का हल्का सा जब पानी बचा है तो एक बार आप हल्का सा और डाल दीजिए, क्योंकि सीड तैर के ऊपर आ गए थे। तो दोस्तों हमारे पॉट बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और दोस्तों tulsi को seed se ग्रो करना बहुत आसान है। अब ये कम से कम 10 या 12 दिन में इसमें जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाएगी। तो अब हम चलते हैं, देखते हैं इसे 10 दिन बाद। दिन पूरे हो चुके हैं, चलिए देखते हैं कि tulsi की ग्रोथ कैसी रही। चलिए चलते हैं अपने tulsi के plant की तरफ। तो दोस्तों देखिए कितनी अच्छी जर्मिनेशन स्टार्ट हुई है। दोनों पॉट में खूब सारी तुलसियाँ निकल आई हैं। चलिए दोस्तों दिखाते हैं पहले पॉट में। ये देखिए कितनी अच्छी जर्मिनेशन इस पॉट में स्टार्ट हुई है। दो काफ़ी बड़ी बड़ी तुलसियाँ इसमें निकली हैं और ये देखिए छोटी छोटी सी इकट्ठी इकट्ठी निकली हैं। खूब अच्छी जर्मिनेशन स्टार्ट हुई इसमें भी। और दोस्तों इसमें थोड़ी जर्मिनेशन लास्ट में स्टार्ट हुई थी, बाद में इसमें पहले हुई, इसमें बाद में, इसलिए इसमें अभी छोटे ही छोटे plant निकले हैं। और दोस्तों हमेशा याद रखिए tulsi को कभी भी ग्रो करें तो इन्हें हल्का सेमी शेड एरिया में रखें। आधे घंटे की धूप आनी चाहिए कम से कम। अगर आधे घंटे ज़्यादा की आएगी, अगर एक आध सीड ऊपर रह गया तो वो सीड जल जाएगा, फिर वो ग्रोथ नहीं करेगा। और दोस्तों हमेशा सीड छोटे सीड ग्रो कीजिए तो छोटे ही पॉट में ग्रो कीजिए, ताकि इसमें आराम से खूब मॉइस्चर बना रहे। और छोटे पॉट में ग्रो करेंगे तो इनकी रूट बहुत अच्छे से बनेंगी और आप इन्हें आसानी से ट्रांसप्लांट कर पाएंगे। और दोस्तों जब इन्हें शिफ्ट करें तो इनका साइज़ कम से, इसमें कम से कम 8-10 लीव होनी चाहिए। इतनी बड़ी बड़ी जब हो जाएं तब आप इनको शिफ्ट कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी जर्मिनेशन हमारे दोनों plant में। दोस्तों tulsi को seed se ग्रो करना बहुत आसान है, आप भी इसे अपने घर में बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको ये अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और comment section में लिख के बताइए कि आपको अगला वीडियो किस plant पे चाहिए। और दोस्तों thank you for waching.